Oasis farm की लोकेशन कहाँ पे वाक़ है, number one. Number two, Oasis farm में कंस्ट्रक्शन के बायलॉज क्या हैं and number three, Oasis farm की प्राइसेस क्या हैं। इस वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ ओएसिस फार्म की लोकेशन को डिस्कस करूंगा। लोकेशन इसलिए कि जब भी आप रियल एस्टेट में कोई भी चीज़ बाय करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ लोकेशन होती है। उसी की बेस पे उसकी आप प्राइस, जो फ्यूचर की प्राइसेस हैं वो आप जज करते हैं कि इसकी प्राइसेस कहाँ तक जा सकती हैं just based on its location. तो इस वीडियो में लोकेशन को हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। वीडियो का स्टार्टिंग पॉइंट जो था वो सरीना चौक था। सरीना चौक से आप स्ट्रेट जाते हैं तो मरी और गलियात की तरफ रास्ता जाता है और राइट साइड पर अगर आप जाते हैं तो ये रास्ता क्लब रोड की तरफ लीड करता है। इसी रोड पे आगे जाके इस्लामाबाद क्लब आता है। याद रहे कि हर शहर के अंदर अंग्रेज़ के दौर के बनाए हुए कुछ क्लब्स हैं जिसे जिमखाना क्लब कहते हैं। इस्लामाबाद में भी वो क्लब है और इस्लामाबाद क्लब के अंदर जितने मेंबर्स हैं वो ब्यूरोक्रेट्स हैं, मिनिस्टर्स हैं, बिजनेस एंटिटीज़ हैं। उन मेंबर्स की यहाँ पर सिर्फ एक्सेस होती है, जो कि बहुत डिफिकल्ट एक्सेस लेना यहाँ पे। ये सरीना चौक से एग्जैक्ट वन मिनट की ड्राइव पे है और ओएसिस फार्म से एग्जैक्ट एट मिनट की ड्राइव पे बनता है। ये रोड जो है क्लब रोड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जितनी भी पंजाब की ट्रैफिक है कम्यूट करने के लिए मरी, गलियात, कश्मीर, उस तरफ कम्यूट करने के लिए यही रोड को इस्तेमाल किया जाता है। तो लोकेशन की इंपॉर्टेंस आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस रोड पर आपको सबसे ज़्यादा जो आपके हाई एंड होटल्स हैं प्लस इस्लामाबाद क्लब हो गया या जितनी हाई एंड प्रॉपर्टीज़ हैं इसी रोड पर नज़र आती हैं। ये आप रावल चौक पर आ गए हैं। रावल चौक जो है उसको रिसेंटली अपग्रेड किया गया है। प्रीवियसली यहाँ पे कोई ऐसा ये हाई एंड जो ब्रिज है ये नहीं था, अंडरपास भी नहीं बना हुआ था। अब यहाँ पे एक ओवरहेड ब्रिज भी है, एक अंडरपास भी है और ये Chak Shahzad को बेसिकली डिवाइड करता है from the rest of Islamabad. Chak Shahzad में चूंकि आमतौर पर इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो Chak Shahzad है वहाँ पे एटलीस्ट पाँच यूनिवर्सिटीज़ हैं जो इस वक्त ऑपरेशनल हैं, इसलिए Chak Shahzad की तरफ जो कम्यूट करने वाला रोड था उसको पहले एक्सपेंड किया जा रहा था, प्लस साथ साथ ये रावल चौक जो है इसमें अंडरपास भी बनाया गया और ओवरहेड ब्रिज भी बनाया गया है। ये Chak Shahzad का मेन रोड है। Chak Shahzad मुशर्रफ फार्म हाउस की वजह से फेमस है, लेकिन Chak Shahzad के इस रोड को अभी काफ़ी हद तक इस्लामाबाद हाईवे की तरह कन्वर्ट किया जा रहा है। आपको रोड नज़र भी आ रहा है। राइट साइड पर भी कंस्ट्रक्शन हो रही है रोड की और इसी रोड को टू लेन कर दिया गया है, यानी एक साइड आने वाले मेंबर्स के लिए और दूसरी जाने वाले मेंबर्स के लिए। यही रोड आगे जाके पार्क व्यू सिटी, बहरिया इनक्लेव और पार्क इनक्लेव को लीड करता है, जो कि सबसे ज़्यादा हाई एंड प्रोडक्ट हैं इन टर्म्स ऑफ इंस्टॉलमेंट्स। अगर आप देखते हैं इस्लामाबाद पिंडी के डोमेन में तो सीडीए के जो सबसे एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स हैं वो आपको इसी रोड पर आगे जाके नज़र आते हैं। तो ये बिल्कुल शहर के दरमियान वाक़ है। ऐसा नहीं कि इसलिए जब आप Chak Shahzad में कम्यूट करते हैं तो आपको कोई अनजाना फील हो, ऐसा कोई डिफरेंट फील हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। Chak Shahzad से आप लेफ्ट साइड पे मलोट रोड पर कन्वर्ट करते हैं और आगे जाके यही रोड जो है, अब ये लेफ्ट साइड पे आपको नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ भी नज़र आ रहा है, ये रोड आगे जाके पार्क व्यू सिटी कनेक्ट करता है। याद रहे कि ओएसिस फार्म की जो लोकेशन है वो पार्क व्यू सिटी के गेट के बिल्कुल सामने है, यानी गेट जो है पार्क व्यू सिटी का जो जे ब्लॉक का गेट है और उसके बिल्कुल सामने बनता है। याद रहे कि वहाँ पे दस मरला का plot Park View City block A में इस वक्त जिसकी प्राइस है वो 2.5 करोड़ है और ओएसिस फार्म में वही प्लॉट आपको तकरीबन दो कनाल का साइज़ आपको तकरीबन 2.60 करोड़ में, यानी 10 लाख के गैप के साथ आपको दो कनाल का प्लॉट ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पे पार्क व्यू सिटी में जो प्रॉपर्टी है दस मरला की, वो प्रॉपर्टी बनती है आपकी 25 मिलियन रुपीज़ की on two years payment plan. Same इस तरह ओएसिस फार्म में आपको जो प्लॉट मिलता है वो दो साल के प्लान पे है और इसके साथ ही आपको जो लोकेशन मिलती है वो सबसे बड़ी बात यह है कि रजिस्ट्री और इंतकाल के साथ मिलती है। ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ प्रॉपर्टी लेनी है और बाद में आपको अलॉटमेंट लेटर दिया जाएगा और आपकी लोकेशन होगी, बैलेटिंग होगी, ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ आपको ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट के साथ आपके प्लॉट की बुकिंग हो जाएगी विद लोकेशन और आप उसका जब हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करेंगे तो रजिस्ट्री और इंतकाल मिल जाएगा। ये मैं पार्क व्यू सिटी के मेन गेट सेंटर हो गया हूँ। मेरे राइट साइड पे पार्क व्यू सिटी का डाउनटाउन है जो कि ओएसिस फार्म से वॉकिंग डिस्टेंस पे एक्सेसिबल है। मैं आगे जाकर वीडियो में जब दिखाऊंगा तो आपको आइडिया हो जाएगा कि ओएसिस फार्म की लोकेशन कितनी शानदार बनती है। ये लेफ्ट साइड पे सेक्टर ए और सेक्टर बी के दरमियान जो मस्जिद अब्दुलरहमान बन रही है पार्क व्यू सिटी की, ये वो मस्जिद है और यहीं पे आगे जाके ब्लॉक ए और ब्लॉक जे का गेट है। अब इस पॉइंट से आप अगर देखें तो ओएसिस फार्म की जो लोकेशन है एग्जैक्ट आपके तकरीबन वन मिनट या टू मिनट्स के वॉकिंग डिस्टेंस पे है। लेफ्ट साइड पे जो मलोट रोड जा रहा है, अभी आपको रिसेंटली मलोट रोड का न्यूज़ भी सुनी होगी आपने, इसका टेंडर भी आउट हो गया है, इसको एक्सपेंड किया जा रहा है हंड्रेड फीट पे। तो पार्क व्यू सिटी मलोट रोड जो पार्क व्यू सिटी के दो गेट के सामने गुजरता है उसके सामने ओएसिस फार्म की लोकेशन है। पाकिस्तान नेवल फार्म के साथ बिल्कुल एडजस्टेंट है और नेवल फार्म्स के अंदर जो प्लॉट हैं वो आपको बीस करोड़ बाईस करोड़ का आपको प्लॉट मिलता है बीस कनाल का, और उसके बिल्कुल साथ एडजस्टेंट आपको ओएसिस फार्म में दो कनाल का जो प्लॉट है वो two point six zero crore रुपये से मिलता है। आने वाले दिनों में इसकी मैं डिटेल से वीडियोस बना दूंगा, सिर्फ ये लोकेशन के हवाले से था। तो ओएसिस फार्म इस्लामाबाद में इंतहाई शानदार लोकेशन पे वाक़ है। So this was it from today. अगर आपको ओएसिस फार्म में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो देखे नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपकी वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। रिजवान चीमा को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।